गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम मिल रहे हैं कक्षा दो की क्लास में और हमारा विषय है हिंदी। तो चलिए, आज हम हिंदी की किताब में सीखेंगे। आप भी अपनी हिंदी की किताब निकालें और हिंदी की किताब में पेज नंबर इकतीस यानी कि थर्टी वन, बारह खड़ी, जिसे गुजराती में हम બારાક્ષરી બોલતે हैं। તો આપણે આજે બારાક્ષરી શીખીશું. બારાક્ષરી આવડી જાય તો તમને હિન્દી વાંચતા આસાનીથી આવડી જાય અને હિન્દીમાં જવાબ લખતા પણ આવડી જાય. તો ચાલો આપણે શીખીશું કે બારાખડી કઈ રીતે વાંચવી. ક, કા, કી કી, કુ કુ, કે, કઈ, ખો, કૌ, કમ, કહ. उसके बाद ख, खा, खी खी, खू खू, खे, खई, खो, खौ, खम, खह। उसके बाद ग, गा, गी गी, गु गु, गे, गई, गो, गौ, गम, गह। उसके बाद घ, घा, घी घी, घू घू, घे, घई, गो, गौ, गम, गह। उसके बाद च, चा, ची ची, चू चू, चे, चई, चो, चौ, चम, चह। अब आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि हमें बारह खड़ी किस तरह से पढ़नी है। गुजराती में भी हम इसी प्रकार बोलते हैं और हिंदी में भी हम उसी प्रकार बोलेंगे। મતલબ કે ગુજરાતી અને હિન્દી બંનેમાં બોલવાનું સરખું છે, માત્ર લખવાનું જુદું આવશે. માત્રા ચિહ્નો પણ બધી સરખી જ છે, માત્ર હિન્દી અને ગુજરાતી મૂળાક્ષરો એટલે કે વર્ણના લીધે અલગ અલગ લખવાનું આવશે. આગળ જુઓ. છ, છા, છી છી, છું છું, છે, છઈ, છો, છૌ, છમ, છહ.
ज, जा, जी जी, जू जू, जे, जई, जो, जौ, जम, जहाँ। आपने देखा होगा कि हमने किस प्रकार लिखा है। फिर से वापस देखेंगे एक बार। देखिए, ये जो लाल अक्षर में, रेड अक्षर में लिखा है, वो मूल अक्षर है। जैसे गुजरात में मूलाक्षर कहते हैं, वो मूल अक्षर है। जैसे कि ये च च के बाजू में ऐसा रख दिया कान्हा तो इसे हम बोलेंगे चा। ये हस्व ई इस तरह रखी तो इसे हम बोलेंगे ची। इसे दीर्घ ई तो ची। इसे हस्व उ, चू। इसे दीर्घ उ, चू। इसके ऊपर एक मात्र करेंगे तो इसे चे। इसके ऊपर दो मात्र करेंगे तो चई। इसके ऊपर एक मात्र और बाजू में एक काना तो उसे बोलेंगे चो। इसके ऊपर च के ऊपर दो मात्र और एक काना तो इसे बोलेंगे चौ। च के ऊपर ऐसे बिंदी लगाएँगे तो इसे बोलेंगे चम। और च के बाजू में ऐसे दो डॉट होंगे तो इसे चह, ये दो डॉट है, दो टपका है, उसे चह बोलेंगे। इस बारह खड़ी को आप इस प्रकार भी बोल सकते हैं, जैसे कि क, ख, ग, घ, च, छ, ज, झ, मतलब सीधी लाइन में। उसके बाद का વાળી બોલ, का વાળી લાઈન પણ તમે બોલી શકો છો। તો દાખલા તરીકે का, खा, गा, घा, चा, छा, जा, झा, टा, ठा, डा, ढा, अणा। इसके बाद हसवई वाली बोलेंगे तो इस प्रकार बोल सकते हैं आप की, खी, गी, घी, ची, छी। दीर्घ ई वाली हो तो की, खी, गी, घी, ची, छी। हस्व उ और दीर्घ उ दोनों को एक समान बोलेंगे, कु, खु, गु, घु, चू। फिर इसे के, खे, गे, घे, कई, खई, गई, घई, को, खो, गो, घो, चो, कौ, खौ, गौ, घौ, चौ, कम, खम, गम, घम, चम और कह, खह, गह, घह, चह, छह। इस तरह से पूरी बारह खड़ी आपको बोलना है। पेज नंबर इकतीस पर है और बाकी आधी बारह खड़ी पेज नंबर बत्तीस पर है। इसे भी हम उसी प्रकार बोलेंगे। देखिए, श्र, શ્રા, શ્રી શ્રી, શ્રુ શ્રુ, શ્રે, શ્રૈ, શ્રો, શ્રૌ, શ્રમ, શ્રહ. तो इस तरह से हम बोलेंगे। चलिए आगे देखिए, आज हमने पेज नंबर इकतीस और बत्तीस सीखा है। आपको दोनों पेज में से बोलते जाना है और बोलना सीखना है। दूसरा, बारह खड़ी आपको अपनी होमवर्क की नोट में, मतलब કે ઘર લેસનની નોટમાં, તમારી જે લેસનની નોટ હોય, ગૃહકાર્યની નોટ હોય કે હોમવર્કની નોટ હોય, તમે એને જે નામે બોલાવતા હોય તે નોટની અંદર સારા અક્ષરે એકવાર ક થી જ્ઞ શ્ર સુધી આખી બારાક્ષરી એકવાર લખવાની છે. તો ચાલો આ રીતે તમે બોલતા શીખી જજો. જ્યાં ન આવડે ત્યાં તમે મમ્મી પપ્પા કે મોટા બેન ભાઈની મદદ લઈ શકો છો.